नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए अब हम उदाहरण देख लेते हैं। तो पहला उदाहरण है एफ एक्स बराबर टेन एक्स का अवकलज ज्ञात करो। तो एफ एक्स बराबर हमें टेन एक्स दिया गया है, तो मतलब हमें क्या ज्ञात करना है, एफ डैश एक्स ज्ञात करना है। यही होगा इसका अवकलज। कैसे ज्ञात करेंगे, limit h tends to zero f of x plus h minus f of x बटे एच। अब देखिए आपको एफ ऑफ एक्स क्या दिया गया है, टेन एक्स, तो अब आप रख दीजिए limit h tends to zero, यानी कि x की जगह क्या रखना है, अगर आपको f of x plus h निकालना है तो x की जगह आप x प्लस एच रख देंगे, तो यहां आ जाएगा tan x plus h minus tan x बटे एच। इसके आगे आ जाएगा limit h tends to zero tan x plus tan h minus tan x बटे एच। यहां से टेन एक्स से टेन एक्स कट जाएगा, हमें मिलेगा limit h tends to zero tan h बटे एच, और यहां से तो एच से भी एच कट जाएगा, तो हम पाएंगे limit h tends to zero tan. अब यह क्या आ गया, अचर फंक्शन, तो इसकी लिमिट दस ही आएगी, यानी कि एफ डैश एक्स क्या आया, दस आया, जहां पर एफ एक्स क्या था, टेन एक्स था। तो यहां से हमने एफ एक्स का अवकलज ज्ञात कर लिया। अब यदि हमसे पूछा जाता कि x बराबर दो पर एफ एक्स बराबर दस एक्स का अवकलज बताइए, है ना, तो हम कैसे करें इसको? वही अगर हमसे अब पूछा गया है एफ़ डैश टू यानी कि ए बराबर दो है तो वही limit h tends to zero f of a plus h minus f of a बटे एच इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर लेंगे। यानी कि आपके पास ए का मान क्या है? दो है तो f of two plus h minus f of two बटे एच यहाँ से आप जाएँगे आगे तो limit h tends to zero दो प्लस एच मतलब x की जगह क्या रखना है? दो प्लस एच तो दस गुणा दो plus h minus f f two मतलब x की जगह दो क्या आ जाएगा? बीस आ जाएगा बटे एच आ जाएगा, यानी कि limit h tends to zero अब यहाँ क्या आएगा? बीस प्लस दस एच माइनस बीस बटे एच बीस से बीस कैंसिल हो जाएगा, बचेगा limit h tends to zero दस एच माइनस दस एच बटे एच एच से एच भी कट जाएगा, बचेगा limit h tends to zero और दस। तो इसका आंसर क्या आएगा? दस आएगा, यानी कि यह क्या था? एफ़ डैश टू था, यानी कि x बराबर दो पर एफ़ एक्स बराबर टेन एक्स का जो अवकलज आया, क्या आया? वह टेन आया। अब हमारे पास यह उदाहरण कह रहा है, x बराबर ज़ीरो पर sin x का अवकलज ज्ञात करें, यानी कि आपका फ़ंक्शन यानी कि फलन क्या है? एक त्रिकोणमितीय फलन है, sin x है, लेकिन आपको क्या करना है? X बराबर ज़ीरो पर f डैश ज़ीरो ज्ञात करना है, या यूँ कहें df बटे डी एक्स कहाँ पर? ज़ीरो पर ज्ञात करना है। तो कैसे करेंगे? Limit h tends to zero f of a plus h minus f of a बटे एच फॉर्मूले का इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ पर a लिख देते हैं। अब हम निकाल लेते हैं एफ़ डैश ज़ीरो। तो कैसे करेंगे? Limit h tends to zero f of a plus h मतलब f of zero plus h minus f of zero बटे एच। अब f of zero plus h क्या होगा? एफ़ ऑफ़ एच ही हो जाएगा, यानी कि f of h minus f of zero बटे एच। एफ़ ऑफ़ एच, अब आपके पास एफ़ ऑफ़ एक्स क्या है? साइन एक्स है, यानी कि limit h tends to zero Sine h minus sine zero बटे एच। अब आपको पता है कि साइन ज़ीरो का मान क्या होता है? साइन ज़ीरो का मान तो ज़ीरो होता है, बटे में एच आ जाएगा। यहाँ से हमें मिलेगा limit h tends to zero sine h बटे एच। अब आपको याद है हमने एक प्रमेय की थी जहाँ बताया था कि limit x tends to zero sine x बटे एक्स का मान क्या होता है, बताइए मुझे। हमने पढ़ा था यह, जी हाँ, एक होता है। तो इसका इस्तेमाल हम यहाँ कर दें तो क्या आएगा, एक आएगा। देखिए यहाँ h टेंड्स टू ज़ीरो है, यहाँ h है और यहाँ भी h है, तो क्या आ गया, एक आ गया। इसका मतलब f डैश ज़ीरो क्या आ गया, एक आ गया, जहाँ एफ़ एक्स क्या था, साइन एक्स था और x बराबर ज़ीरो पर हम एफ़ एक्स का अवकलज निकाल रहे थे। चलिए तीसरा उदाहरण हमसे कह रहा है, एक अचर वास्तविक संख्या a के लिए अचर फलन एफ़ एक्स बराबर ए का अवकलज ज्ञात करो। चलिए हम अब हम अचर फलन का भी अवकलज ज्ञात कर लेते हैं, यानी कि हमें एफ़ डैश एक्स पूछ रहा है। कैसे निकालेंगे, limit h tends to zero f of x plus h minus f of x बटे एच, इसी तरह से निकालेंगे, है ना। तो आप देखिए limit h tends to zero है तो f of x plus h क्या हो जाएगा, चूंकि यह अचर फलन है तो यह तो हमेशा a ही रहेगा, माइनस एफ ऑफ़ एक्स भी a ही रहेगा बटे एच, यानी कि limit h tends to zero zero बटे एच। अब यह क्या हो गया, ज़ीरो आ जाएगी, है ना। क्यों ज़ीरो आ जाएगी, आप तो कहेंगे कि h टेंड्स टू ज़ीरो हम h बराबर ज़ीरो इस फ़ंक्शन में रखेंगे, लेकिन आपको पता है जब हम किसी चीज को टेंड्स टू लिखते हैं, यानी कि अगर यहां हम बात करें h टेंड्स टू ज़ीरो, इसका मतलब क्या होता है, ज़ीरो के बहुत पास जा रहा है, आसपास जा रहा है, ज़ीरो की तरफ जा रहा है, ना कि ज़ीरो के बराबर हो जा रहा है। वो हमने जो चीज देखी थी कि यदि हम x बराबर a उस, उस फ़ंक्शन में रख दें तो वह कुछ कंडीशन थी बहुपद के लिए, उनमें हम वह काम कर रहे थे, इसीलिए यहां पर हम नहीं रखेंगे और इसका मान ज़ीरो आ जाएगा। यानी कि यदि आपके पास कोई अचर वास्तविक संख्या a है और अचर फलन है तो उसका जो अवकलज होता है वह क्या होता है, हमेशा ज़ीरो होता है। यह चीज आप हमेशा याद रखिए कि किसी भी अचर फलन का अवकलज हमेशा ज़ीरो होता है।